इन्वारिमेंटल स्टेडीज के टॉप 10 की वीडियो में आप लोगों का वेलकम करता हूँ EVS में 15 नंबर की पेडागोजी आती है और 15 नंबर का ये पूरा सब्जेक्ट आता है पेडागोजी की हम 10 वीडियो कर चुके हैं टॉप 10 की लेकिन इन्वारिमेंटल स्टेडीज का जो कंटेंट था वो हम इस वीडियो से करना शुरू करेंगे तो ये पहली वीडियो है दोस्त EVS में सिर्फ यही कर लो आप रिजल्ट बोलेगा आपके लिए और 125 प्लस आपके शोर हो जाएंगे क्योंकि EVS में अब की बार जितने भी कोशन्स आएंगे वो हमारी इस सिरीज के अंदर से ही आएंगे तो ये पहली वीडियो है नए स्टुडेंट अगर चुड़ते हैं तो सब्सक्राइब करो चैनल को और साथी बेक टू स्कूल की एंडरोइड अप्लिकेशन को भी इंस्टॉल कर लो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मिल जाएगा इसको इंस्टॉल करने के बाद अपना अकाउंट मनाए यहाँ पर मोक टेस्ट नोट्स और पीडियेफ हैं सीटेट एगजाम के लिए अगर आप उनको ट्राइ करते हैं तो आपका एगजाम 100 परतिशत जो है पास होगा सब्सक्रिप्शन जरूर ले ताकि मैं आपका नाम शेयर करूँ रुपाली ने आज सब्सक्रिप्शन लिया एक लोती है जिनोंने सब्सक्रिप्शन लिया है कल और आज में तो सब्क्रिप्शन जरूर लीजेगा तो चलिए पहले कोशन से शुरू करते हैं जो भी कोशन आपकी स्क्रीन पर आप आएंगे वो एक से एक बढ़के होंगे तो आपको आंसर देना है पश्वों के वीच परतिस प्रदा में निमन में से कौन सा गटीत होता है दोनों पश् और लास्ट वाला बोल रहा है एनिमल नीदर गेट्स बेनिफिट नोट हार्मड आंसर बताईए दोस्ते यहां पर क्या होगा देखिए आंसर होगा दोनों पश्यू लाभानवित होते हैं देखिए जो परियावन होता है आप तो सोच रहे होंगे एक पश्यू दूसरे को म मार देगा तो इसमें दोनों लाभानवित कैसे होए देखिए ईवियस में आप एक चीज़ ध्यान रखें ऐसे कुश्यन आएंगे और आप ध्यान रखो कि परियावन में पश्यू आबादी एक दूसरे के साथ परश पर परवावित होती है ठीक है और यह जो आपका प्रत यहाँ पर आंसर आएगा पहले वाला ही दूसरा पोधे के किस हिस्से से लोंग और केसर पराप्त होते है जड़ स्टैम फूल या फल बताईए देखिए फूल से लोंग और केसर हमें पराप्त होंगे क्योंकि जो अलग-अलग चीज है वो अलग-अलग पोधे के पार्ट से पराप्त होती है तो लोंग और केसर फूल से पराप्त होगे वन्ने जीवन की सुरुक्षा के लिए इंटरनेशनल संगठन कौन सा है बताईए इंटरनेशनल ओर्गनाइजेशन फॉर दी सेफ्टी ओफ वाइड लाइफ आई-यू-सी-ए-न क्या नामे दोस्त इसका आई-यू-सी-ए-न आई-यू-सी-ए-न का मतलब क्या हुआ दा इंटरनेशनल यू-नियन फॉर कंजर्वेशन ओफ नेचर एड नेचुरल रिसॉर्सेश चलिए जी नेक्स्ट कोश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं कीट केकडे गोंगा स्टारफिश जैसे जीवों को डैश वर्ग में शामिल किया गया है एनिमल्स लाइक इंसेक्ट, कार्ब, स्नेल, स्टारफिश रिंक्लूड़े इन दी कटेगरियो अक्षेरुकी इसका मतलब होता है इनवर्ट ब्रेट्स, कशेरुकी, वर्टी ब्रेट्स, स्तंदारी, मैमल्स, इन में से कोई नहीं, बताओ आंसर क्या होगा, जितने भी कीट, कीकडे, गोंगे, स्टारफिश है इनको किस में आप जो है, इन्वर्टी ब्रेट्स में आप इनको काउट करते हैं अक्षे रुकी में आप इनको काउंट करते हैं देखे अक्षे रुकी वे जीव होते हैं जिनके रीड की अड़ी नहीं होती कीडे, केकडे, गोंगे, स्टार फिश ऐसे जी वो में रीड की अड़ी नहीं मिलती है और जितने भी ये केशुरेकुई यानि की जितने भी अवर्टीब्रेट सुए, जितने भी मैंबल सुए जैसे स्तन पाई, पक्षी, मचली, उभैचर इन सब में आपके रीड की अड़ी पाई जाती है लेकिन ये जो अक्षे रुकी है इनके अंदर रीड की अड़ी नहीं होती देखिए माइक का मतलब होता है हातियों की अवैद अट्या के निगरानी करना माइक की करना जितने भी हाति हैं उनकी अवैद रुप से जो अट्या होती है उनके उपर नजर रखना कहलाता है और 2003 में दक्षिन एशिया दोबारा ये शुरू किया गया था और ये जो माइक है इसका मुख्या उदेश है गैर कानूनी शिकार में जो है कमी लाना है और इसको मापना है और भारत में जो माइक स्थल है वो है चिरांग, रिंपू, मयूर बंज, दांग पटकी, मैसूर, निलगिरी, देव माली, शिवालिक, गोरा की पाड़ियां इन सब में जो है इस तरीके के काम होते है जैसे के मयूर बंज हुआ, दांग पटकी हुआ, निलगिरी हुआ ये तीनों के तीनों माइक स्थल है यहाँ पर ध्यान रखा जाता है कि हाथियों की अत्या तो नहीं की जारी है पूरी नजर रखी जाती है लेकिन सुन्दर बंज से ऐसा कुछ नहीं होता क्योंकि वहाँ पर ना तो हाथियों की अत्या होती है और नहीं वहाँ पर माइक है नेक्स्ट रात में जागने वाले जानवर वस्तों को देख सकते हैं हर रंग में केवल काली और सफेद रंग में केवल हरे रंग में केवल लाल रंग में काले और सफेद रंग में ही देख सकती है रात को जागने वाले जानवर वस्तुओं को काली और सफेद ही जो है में देखती है देखिए रात में जागने वाले जानवर के वल काले और सफेद वस्तुओं में क्यों देखती है इसके पीछे रीजन है जैसे बिलियां अलग रंग जैसे लाल और नीला देख सकती है बिलियों की अगर बात करने तो वो लाल और नीला रंग देख सकती है जबकि अधिकाश बंदर और जितने भी बड़े वानर है जैसे गोरिला हुआ चिमपैंजी हुआ वो इनसानों की तरह रंगद्रिष्टी रखते हैं बिल्कुल सेम उनकी आख में तीन परकार के शंकू होते हैं इसलिए वो मनुश्यों की तरह कई रंगों के बीच में भेद भी कर सकते हैं लेकिन रात में जागने वाले केवल काली और सफेद नेक्स्ट कॉश्चन हाथियों के विशय में नीचे दिया गया कौन सा कतन सही नहीं है नहीं वाला पैचानना है हाथि अपना अधिक बार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं पहला उप्शन तो ठीक है तीन महीने के हाथि के बच्चे का बार लगबक दो क्विंटल होता है नहीं गलत है यह यह गलत है दोस्तों वैस के हाथि एक दिन में दो क्विंटल से भी अधिक पत्ते और जाडिया खा सकता है तीसरा बिलकुल ठीक है हाथी दिन में चार से छे गंटे सोते है बिल्कुल ठीक है देखिए अगर मैं बात करूँ दो क्विंटल नहीं होगा तीन महीने के का लगवग 90 किलो के करीब होगा यह तुझ बहुत जादा बता दिया दो महीने के आथी के बच्चे का बार दो क्विंटल नहीं होता देखता हूँ मैं फ्रोण सांदाद लगाए क्योंकि जब मैंने पिछली बार जब पढ़ा था तो मैंने देखा था जो 90 के जी था वो दो साल तो नहीं लगवगी के लगवग बर्थ के टाइम पर होता है बर्थ टाइम पर हो गया दो साल का ठीक है और एक दिन में ये लगवग पचास के जी पतिया फूड खा जाता है डेट सो किलो तो फूड खा जाता है और पचास लीटर पानी पी जाता है हाथी की अगर मैं बात करूं तो लेकिन दो क्विंटल नहीं होता इसका वेट कितना होता है तीन मेने के आती के बच्चे का वह आप नीचे कमेंट में बताईएगा लेकिन ये मैं शोर हूँ कि दो क्विंटल नहीं होगा तो आंसर भी होगा यहां पर आपको गलत पहचानना था हिंद मास आगर में प्रिंस ओफ पर्सिया आपने मूवी देखी दी ना तो वो फारस का राजगुमार था आंसर क्या होगा फारस की खाड़ी होगी हिंद मास आगर दुरिया का कितने नमबर का बड़ा मास आगर है हिंद मास आगर अगर बात करें तो थरड है पूरी वल्ड में सबसे लंबा सबसे बड़ा मतलब और फारस की खाड़ी हिंद मास आगर मिस्ती थे बंगाल की खाड़ी के अलावा कैमबे की खाड़ी मननार की खाड़ी भी हिंद मास आगर मिस्ती थे बहुत सारी खाड़ी है फारस की खाडी, कैमबे, बंगाल, मननार, यह सब हिंद महासागर मिस्ती थे, तो थर्ड नमबर का सबसे बड़ा महासागर है निमन में से किस प्रक्रिया में जल वाश पर ठंडा होकर जल में प्रिवर्तित होता है In which of the following process, water vapors is converted into water by cooling down वाश पी करण, evaporation, संगनन, condensation, humidification, या फिर, precipitation, आंसर क्या होगा, आंसर तक पहुँचे और मुझे आंसर बताईए यह कुशन बार बार आपके एक्जाम में आया भी हुआ है आंसर यहाँ पर होगा, condensation, आंसर यहाँ पर क्या होगा, संगनन, तो दूसरा option चूज करो यहाँ पर देखे जब तापमान में कमी होने पर, water अपने वाश्प से आपके तरल जल में परिवर्तित हो जाता है तो इस प्रिक्रिया को संगनन का आ जाता है तेंपरेचर कम हुआ और पानी अपने वेपर से लिक्विड में जो है चेंज हो जाता है condensation इसको हम कहते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ आगे वढ़ते हैं परवर्त संकलाओं में मौझूद पानी की मात्रा कितनी है कितने परसेंट है परवत संकलाओं परपानी की मात्रा होती है आपकी 0.003% तो यह जो दूसरा आपको option दिखाई दे रहा है यह बिल्कुल ही right answer होगा है हाँ पर तो दोस्त आज की इस वीडियो में जैसे मैंने 10 question आपको कराए EVS pedagogy में था हम 10 वीडियो करी चुके हैं लेकिन यह EVS content की class थी तो जिसमें पहली वीडियो थी यह वीडियो और अच्छी आएंगी आपके लिए और ज्यादा वीडियो भी आएंगी लेकिन आपको वीडियो को देखते रहना है अपने यार दोस्तों तक शेर करते रहना है और जैसा हमें ने बताया हमारे back to school की android application को install कर लेना है अभी पहले comment में और description में लिंक दे रखा है subscription जरूर ले दोनों language में mock test notes PDF है जिनसे आपका exam clear होना लगबग तय है और रुपाली ने आज subscription लिया आप भी ले ताकि आपका नाम में शेर कर सको नेक्स्ट वीडियो में दोस्त आप लोगों से मुलाकात करता हूं तब तक के लिए जैहिंदी जैभारत ने most important बात पढ़ते जरूर रहना है Thank you